उत्तर प्रदेश के अयोध्या में बुदवार की देर रात दो बच कर 20 मिनेट पर माहल बिगाडने की नापात साजिस की गई इसके तहट चार मोटर साइकल सवार आठ लोग इसी जगह पर आए जहां वो मस्जिद है इस रास्ते से गुजरते हुए मोटर साइकल सीसी टीवी फुटेज में कैद हुए हैं सामने वो मस्जिद के सीसी टीवी फुटेज लगे हुए हैं जिनमें चार मोटर साइकल सवार युवक नजर आ रहे हैं एक मोटर साइकिल आगे निकलती है और दूसरे को इसारा करती है कि वह आगे की और बड़े उसमें से एक युवक उतर करके और कुछ आपत्ती जनक सामान मस्जिद की सीडिया है इन पर आकर के रख जाता है इसके बाद में लगबग तीन वजे के आसपास मस्जिद में मौज आ रहे हैं जा रहे हैं साथ ही साथ सुरच्छा विवस्था के फुक्ता इंतजाम किये गए हैं पुलिस को सूचना दी गई पुलिस तत्काल मौके पर पहुची और लोगों से परताल की जानकारी की CCTV फुटेज देखा गया अब देख सकते हैं या पीएसी का पहरा बिठाय है इसके लावा लोगों को टाकीद किया गया है पुलिस और पर सासंडी के ने जो धर्म-गुरूय है उनसे वी चर्चा की उनसे बात कियो और उनसे समझान की लिया आप बातें उनसे पूछी गई इस पूरे मामले में पांच लोगों को हिरास्त में लिया गया है जबकि आठ लोगों की पहचान की गई पुलिस दिकारियों का दावा है कि बहुत जल्द इस पूरे मामले से खुलासा किया जाएगे यहां देख सकते हैं कुछ इस्थानी किया है बड़ा सरम नाग घटना है ऐसा नहीं होना चीए और जुकी फैजावाद जुद्या जो है बड़ी तैजीब जगा है वगर चुकी कुछ लोग ऐसे हैं कि जो सेर को आग लगाना चाहिते हैं बड़ा घरत काम किया बहुत गलत काम किया इसकी निंदा कम की जाए तो दो बज़े देड़ बज़े रात को उड़ जाते हूं लोग उसी की पीरियाट दो बज़े ट्रीम जो है चार मोटा सैकील आती है जो गलत मास कटा हुआ और कुरान सरीफ फटा हुआ और बड़े अपने नभी को पर जो है गलत बयान देना उस अब यहां पर लाके पेक के पचार मोटा सैकली दस भागती है सहर में यह करीब घड़ना जो है दस जगां यह आट जगां हुई है वहागा यह आपके चैनल के माधिन से बताना चाहरे है कि जो यह रमजान सरीफ के टैम और यह रोजा के टैम इबादत के टैम इस तरह से यह घटना देना करना बहुत चीज है रमजान का पाक महीना चल रहा है मोटर साइकल सवार्स जो लोग आये थे यहां पर उनके CCTV फुटेज कवर हुए हैं उसमें देखा गया है कुछ लोग टोपी लगा हुए है क्या लगता है कौन हो सकते हैं अब टोपी तो आप भी समझ रहे हैं आपको क्या बताना भी समझ रहे हैं कि महुझ खराब करना है कि कि सांती पूरण चल ला है यह रमजान का महिना महुझ करा करना है बस टोपी लगा के मास लगा के और चाहे हिंदू हो चाहे मुसल्मान अपने धरम में इस तरह से गंदा हरकत नहीं करेगा अभी जान जारी है और ये असलम भाई है दिनों ने बताया कि पूरा वाक्या क्या था इस तरह की हरकत करके कहीं न कहीं महाल बिगाडने की कोशिस की गई क्या लगता है यह गटना हुई है इसका मकसद क्या हो सकता है यहां पर हिंदू-मुसिलिम का एकता है वो बरकार रहने चाहिए और मुसल्मान हिंदू दोनों एक साथ रहता है यहां पर कोई लड़ाई जगड़ा नहीं चाहिता बड़ा मुद्दा यहां पर आया हो लेकिन कभी कोई भेदभाव ने हुआ लेकिन कुछ साजिसे कुछ चं में जो हैकनब मच्गूल है उसमें कोई वह नहीं मुषमान करना ने शाहिता है मुषम इस वक्त बेरामजान का वहीना है इसे मुछ-वश नपतिक रहेंगे मॉजू यह साथ है कि यह यह यहां यह जो लोग कुछ नापाक साधिस्ट करने की कोशिस की गई करिया हाँ-क्र क्या लगता है आपको हम यांग नहीं रहने वाले हैं लोगों ने ऐसी कोशिस की कि जगड़ा हो जाए हिंदु मुसल्मानों में अपने नहीं मालूम आते हैं तो इस्थानी लोग हैं जिनका यह तहना है कि निशित रूप से महाल को बिगालने की कोशिस की गई पात रमजान म के साथ संजेत रिपाठी एबीपी नियूज आयोध्या